प्ले में वाई है, हमने एस जोड़ा, बना प्लेज। मिस में लास्ट में डबल एस है, हमने ई एस जोड़ दिया, बन गया मिसेस। वरी में लास्ट में वाई है, हमने ई एस जोड़ा, लेकिन वाई आई बन गया यहाँ पर और ये बन गया वरीज। तो इन चीज़ों को समझे कैसे? आप सभी जानते हैं guys, to make a sentence in simple present tense, simple present tense मतलब प्रेजेंट इनडेफिनिट टेंस में जब हम सेंटेंस बनाने की कोशिश करते हैं तो वहाँ पर हमको वर्ब में एस या ई एस जोड़ने की ज़रूरत पड़ती है। तो कहाँ एस जोड़े, कहाँ ई एस जोड़े और कहाँ पर आई ई एस जोड़े, क्योंकि यहाँ आपने देखा कि यहाँ भी वाई है, यहाँ भी वाई है, बट यहाँ पर हमने आई ई एस जोड़ा और वहाँ पर सिर्फ एस जोड़ा। तो इसको कैसे समझे? Hey there, my name is Kanchan, you are watching me on Vidyasa. Guys, मैं आपको जो ट्रिक्स देने वाली हूँ इसके बाद आप कभी भी किसी भी तरीके से कंफ्यूज नहीं होंगे। एक बार में आप समझ जाएंगे कि इसमें एस जोड़ूं, ई एस जोड़ूं या आई ई एस जोड़ूं। और बहुत ही कमाल की चीज़ है। तो आप जानते हैं कि ज़्यादातर वर्ड्स में तो हम एस ही जोड़ते हैं, तो सबसे पहले यही समझ लेते हैं कि ई एस को कहाँ जोड़ना है। लेकिन उससे भी पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपको इस लेसन की पीडीएफ चाहिए तो आप इंस्टॉल कर लें English connection app. English connection app में आपको इस लेसन की पीडीएफ मिल जाएगी। अब आगे बढ़ते हैं और समझते हैं कि ई एस कब जोड़ना है, ठीक है, इसको समझते हैं। देखिए, verbs ending in C H, ending in का मतलब क्या है, कोई भी वर्ब है उसका जो लास्ट वाला लेटर है ना उस पर डिपेंड करता है। और लास्ट वाले में भी कई बार हम पेयर को देखते हैं कि लास्ट के पहले क्या है। तो जो एंडिंग लेटर्स होंगे अगर वो सी एच हैं, ठीक है, सी एच या फिर S H, O, Z, S S यानी डबल एस या फिर एक्स, अगर इनमें से कोई आ जाए तो आप जोड़ेंगे ई एस। अब इतना तो आप याद रख सकते हैं ना, C H, S H, O, Z, S S या फिर एक्स। तो देख सकते हैं आप यहाँ पे जितने भी रेड कलर से लिखे हुए हैं ये सब वही लेटर्स पढ़ रहे हैं और इन सब में हम ई एस जोड़ेंगे। वॉच से बनेगा watches, catches, brushes, washes, goes, does, buzzes, misses, guesses, fixes, mixes. अब इस चीज़ को अगर आप इस तरीके से ध्यान दें तो आप पाएंगे, लिखते समय तो आपने स्पेलिंग देख ली, बोलते समय बोलते समय ध्यान क्या रखना है, जैसे मिक्स है, अगर आप इसमें सिर्फ एस जोड़ दें तो आप बोलने की कोशिश कीजिए और ये समझ में आए कि आपने एस जोड़ा हुआ है, मिक्स, मिक्स, क्योंकि एक्स का साउंड खुद ही स आ रहा है लास्ट में, स, ठीक है। तो यहाँ पर जब आप एस जोड़ते हैं तो पता ही नहीं चलता, इसलिए आपको ई एस जोड़ने की ज़रूरत पड़ती है और पढ़ते वक्त ये हो जाता है मिक्सेस, ठीक है। तो एस का साउंड आएगा, मिक्सेस, फिक्सेस, गेसेस, ठीक है। अब गेस में भी एस जोड़ें, गेस, नहीं बना, तो आप बोल ही नहीं पाएंगे उस वर्ड को एस के साथ, इसलिए यहाँ पर ई एस जोड़ा जाता है। कुछ और एग्जाम्पल्स देख लीजिए, यहाँ भी देख सकते हैं आप लास्ट लेटर्स, रीचेस, टीचेस, अब टीच नहीं बनेगा बोलते, teaches, touches, finishes, rushes, pushes, echoes, vetoes. Clear? कुछ और देख लेते हैं एग्जाम्पल्स। यहाँ पर देखिए डबल एस है, ये क्या हो जाएगा, confesses, hisses, kisses, passes, discusses, taxes, faxes, waxes. Clear? तो इस तरीके से आप बोलते वक्त भी समझ सकते हैं और लिखते वक्त तो आप स्पेलिंग देखकर समझ ही सकते हैं। तो अब आप समझ गए कि आपको ई एस कहाँ कहाँ ऐड करना है। अब आते हैं वाई पे, मतलब कब आप वाई को चेंज करके आई बनाएंगे और कब नहीं करेंगे। जैसे आपने देखा प्ले में प्लेज हो गया, ठीक है। तो verbs ending with consonant plus Y, ठीक है, वर्ब्स जो हैं ये मत देखिए, पहले आप देखिए वाई पर एंड हो रहे हैं क्या। अगर वाई पर एंड हो रहे हैं तो देखिए क्या उसके पहले कॉन्सोनेंट आया है क्या। कॉन्सोनेंट का मतलब क्या है, कॉन्सोनेंट मतलब व्यंजन, ए ई आई ओ यू को छोड़ के जो भी हैं वो सभी कॉन्सोनेंट्स कहलाते हैं। तो अगर आप देखेंगे वाई, देखिए उसके पहले कॉन्सोनेंट है क्या, अगर कॉन्सोनेंट है तो वाई को चेंज कर देंगे आई में और ई एस जोड़ देंगे। तो आप यहाँ देख सकते हैं इन सभी वाइज के पहले हमने क्या यूज़ किया है, सब में कॉन्सोनेंट है, तो इन्हें चेंज करेंगे, सी आर वाई को बनाएंगे तो हो जाएगा सी आर आई ई एस, ठीक है। ड्राई से dries, flies, fries, tries, spies, carries, marries, worries, studies, parties, ठीक है। इन सबको आप ध्यान दें, वाई से पहले सभी कॉन्सोनेंट है, ये आर एल आर पी, फिर आर डी, यहाँ पर टी, तो कॉन्सोनेंट आए तो चेंज कर दें, ठीक है। दो और रह गए, हरी है, हरीज, इम्प्लाई, इम्प्लाइज। क्लियर? आपने वाई को आई में कन्वर्ट किया और ई एस लगा दिया, इजी हो गया। अब बात आती है कि अगर वाई से पहले वाउल है तो, तो कुछ भी चेंज नहीं करना, जैसे आम वर्ब्स में आप लगाते हैं ना एस, वैसे ही एस लगा देना जैसे आपने प्ले में देखा था। तो ये सभी नॉर्मल वर्ब्स हैं जिनमें ना तो लास्ट में वाई आ रहा है, ना ही सी एच, एस एच या फिर जो भी मैंने आपको बताया वो आ रहे हैं। तो जब वाई ना आए और अगर वाई आए तो उसके पहले वाउल हो या फिर उन सी एच एस एच उन सबको छोड़कर जो भी आए आप सिंपली एस ऐड कर दें। आप देख सकते हैं buys, stays, knows, looks, works, wants, visits, walks, runs, sees, bakes, takes, saves, practices. Clear? अब एक पड़ता है ये, ये बहुत ज़रूरी है जानना। जब हम प्रेजेंट इंडेफिनिट के sentences बोलते हैं तो उसमें ऐसे भी sentences आते हैं जैसे आई हैव अ पेन, ठीक है।
I have a pen मैंने बोला कि मेरे पास एक पेन है। अगर मुझे बोलना है उसके पास एक पेन है, तो क्योंकि उसके ही हो गया तो वो सिंगुलर हो गया, और सिंगुलर के साथ ही तो हम एस जोड़ते हैं आई और यू को छोड़कर। तो सिंगुलर के साथ वर्ब में एस जोड़ते हैं, तो अगर ही यूज़ किया तो हैव यहाँ मेन वर्ब की तरह यूज़ हुआ है ना, तो हैव को हम हैज़ में बदल देंगे। तो यहीं पर एक आप पाएंगे कि वी ई को चेंज करके हमने एस में बदल दिया। He has a pen, she has a pen, Kanchan has a pen, ठीक है, अदरवाइज हैव, ठीक है। इस चीज़ को आपने समझ लिया, तो हैव और हैज़ को आप ध्यान में रखिएगा। अब आपको पीडीएफ तो यहाँ पर मिल ही जाएगी इस एप्लीकेशन पर, english कनेक्शन पर। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा, इसे शेयर खूब कीजिएगा ताकि लोगों के मन से ये डर निकल जाए कि एस या ई एस जोड़ने के लिए भी बहुत कुछ समझने की ज़रूरत है। बस दो ही चीज़ आपको याद रखनी है जो मैंने आपको बता दी। Thank you so much guys for watching this video. Channel पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और हाँ, अगर आपको टेंस को समझना है, अगर आपको सभी tenses जल्दी से जल्दी समझने हैं तो english कनेक्शन चैनल पर, जो यूट्यूब चैनल english कनेक्शन है, वहाँ पर एक घंटे में सभी tenses समझाने वाली वीडियो मैंने बनाई है, जिसमें आप एक घंटे में सारे tenses सीख सकते हैं। उसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, अदरवाइज आप वो चैनल विजिट कर सकते हैं। Thank you so much guys for watching this video. See you soon in the next one. Take care.